नमस्कार छात्रों, हिंदी कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम वितान पाठ्य पुस्तिका से राजस्थान की रजत बूंदे नामक पाठ पढ़ेंगे, जिसके रचनाकार हैं अनुपम मिश्र। सर्वप्रथम मैं आपको अनुपम मिश्र लेखक के जीवन परिचय से संबंधित बात करूँगी। आप यहाँ पर अनुपम जो मिश्र हैं, ये पर्यावरण संबंधी अनेक आंदोलन से जुड़े। अनुपम मिश्र का जन्म 1948 ईस्वी में महाराष्ट्र के वर्धा में हुआ। तो छात्रों, हम यहाँ देख रहे हैं कि पर्यावरण से संबंधित, यानी कि पर्यावरण बचाओ आंदोलन देश में अनेक बार हुए और इन आंदोलन से अनुपम मिश्र भी जुड़े हुए थे। इन्होंने मुख्यतः पर्यावरण संबंधी समस्याओं पर 20 पुस्तकों का लेखन किया, जिसमें से आज भी खड़े हैं तालाब तथा राजस्थान की रजत बूंदें। बहुत चर्चित पुस्तकें हैं। सन 1977 में ये गांधी शांति प्रतिष्ठान के पर्यावरण कक्ष से संबंधित रहे तथा पर्यावरण संबंधी अनेक आंदोलनों से सक्रिय रूप से जुड़े रहे। इसके साथ ही इन्होंने लोगों को जागरूक करने की मुहिम चलाकर पर्यावरण संबंधी अपनी सजगता का परिचय दिया। यानी कि इन्होंने अपने लेखनी के माध्यम से अनेक लेख लिखे जो पर्यावरण बचाने के लिए थे, पर्यावरण की रक्षा करने के लिए थे। उन्हीं में से हम आज राजस्थान की रजत बूंदे नामक पाठ पढ़ने जा रहे हैं। तो सर्वप्रथम मैं पाठ की रूपरेखा आपको थोड़ा समझा रही हूँ कि ये पानी की कमी जैसी ज्वलन समस्या पर आधारित कहानी है। आप देखते हैं कि अब चलो इन दिनों तो बहुत बारिश हो रही है, लेकिन जहाँ पर बारिश नहीं हो रही और गर्मियों में आप जानते हैं कि पानी की कितनी किल्लत पड़ती है, तो यह जो पाठ है ये पानी की कमी जैसी ज्वलंत समस्या पर आधारित कहानी है, जिसमें राजस्थान के लोगों को जल की आपूर्ति में विशेष रूप से जुड़ता हुआ दिखाया गया है।
आप जानते हैं कि राजस्थान में जल का अभाव होता है, इसलिए इस पाठ के अंदर राजस्थान के बारे में चर्चा की गई है कि किस तरह से यहाँ के लोग पानी आपूर्ति के लिए जूझते हैं। जल संचयन के माध्यम, संचयन बेटा इकट्ठे करने के माध्यम के रूप में कुई की, कुई यानी कि कुआँ नाम सुना होगा, कुएँ से छोटी कुई होती है, उसके बारे में बता रहे हैं। निर्माण प्रक्रिया की कठिनाई को लेखक ने अत्यंत सूक्ष्मता के साथ प्रस्तुत किया है। बारीकी से कुई के बारे में चर्चा की है यहाँ लेखक ने। यह रचना एक राज्य विशेष राजस्थान की जल समस्या का समाधान मात्र ही प्रस्तुत नहीं करती, बल्कि यह जमीन की अंतल गहराइयों में जीवन की पहचान भी कराती है। यह रचना हमें धीरे धीरे भाषा की ऐसी दुनिया में ले जाती है जहाँ पानी की हर आहट की कलात्मक अभिव्यंजक अभिव्यंजित है। ध्यान दीजिए बेटा यहाँ पर कि पाठ के बारे में जो मैंने बताया कि राजस्थान के अंदर पानी की कमी होती है और यहाँ पर कुएँ होते हैं, लेकिन यहाँ पर जो लेखक है वो कुई के बारे में बताता है, जो कुई के बारे में मीन्स कुई का आकार छोटा होता है। अब हम इस पाठ की व्याख्या पढ़ेंगे जो इस प्रकार है। जो अभी मैंने आपको बताया, ये सिर्फ पाठ है यानी कि लेखक के जीवन परिचय और पाठ से संबंधित जो सार था उसको थोड़ा समझाया। अब मैं इस पाठ की आपके समक्ष व्याख्या कर रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा। पसीने में तरबतर चेलवानजी कुएं के भीतर काम कर रहे हैं। कोई तीस पैंतीस हाथ गहरी खुदाई हो चुकी है। अब भीतर गर्मी बढ़ती ही जाएगी। कुएं का व्यास घेरा बहुत ही सकरा है। उखरू बैठे चेलवानजी की पीठ और छाती से एक एक हाथ की दूरी पर मिट्टी है। इतनी सकरी जगह में खोदने का काम कुल्हाड़ी या फावड़े से नहीं हो सकता। खुदाई यहाँ बसोले से की जा रही है। बसोली छोटे डंडे का छोटे फावड़े जैसा औजार होता है। नुकीला फल लोहे का और हत्ता लकड़ी का होता है। तो छात्रों, इस गद्यांश को हम समझेंगे कि सबसे पहले हम यहाँ शब्दार्थ देखेंगे बेटा। पसीने में तरबतर, तरबतर का अर्थ है पूरी तरह से भीग जाना, कि व्यक्ति काम कर रहा है तो पसीने से लथपथ हो गया, तरबतर हो गया, पूरी तरह से भीग गया। चेलवानजी, तो आपने देखा होगा कि जैसे मकान का निर्माण एक कारीगर करता है, इसी तरह से जो कुई बनती है, कुई का काम जो कारीगर करता है उसको क्या कहेंगे? चेलवान जी, यानी कि कुई की खुदाई और चिनाई करने वाला है जो निपुण होता है। इसके अलावा हम देखेंगे सकरा। सकरे का मतलब होता है कम चौड़ा। सकरे का मतलब है कम चौड़ा। उखरू का मतलब है उकड़ू बैठना। पंजे के बल घुटने मोड़कर बैठते हैं ना, उसे उकड़ू कहते हैं। फिकाती, फेंकना, धकेलना। तो यहाँ पर हम आपने देखा कि जो कुई को चिनने वाला कारीगर है वह कुई का कार्य कर रहा है तो वह पसीने से पूरी तरह भीग गया। और जो कुई का जो गर्मी बढ़ती ही जाएगी, कुई का व्यास घेरा बहुत सकरा होता है, उसके अंदर हवा नहीं आती। और कोई इतनी सकड़ी होती है कि उसको कुल्हाड़ी या फावड़े से नहीं खोदा जाता, बल्कि बसोले की छोटी डंडी या छोटे फावड़े जैसे औजार से खोदा जाता है। नुकीला फल लोहे का और हत्था लकड़ी का फल, बेटा यहाँ पर जो औजार बनता है उसके सामने एक चौड़ा सा वो होता है, जैसे सांप का फन होता है, इसी तरह से एक फल होता है जो खुदाई में बहुत अच्छे से काम आता है, इसलिए वहाँ ये फल की बात कर रहे हैं जो लोहे का होता है। कुएँ की गहराई में चल रहे मेहनती काम पर वहाँ की गर्मी का असर पड़ेगा। गर्मी कम करने के लिए ऊपर ज़मीन पर खड़े लोग बीच-बीच में मुट्ठी भर रेत बहुत जोर के साथ नीचे फेंकते हैं। इससे ऊपर की ताज़ी हवा नीचे फिकाती है और गहराई में जमा दम घोटू गर्म हवा ऊपर लौटती है। तो यहाँ जो लेखक है वो कुएँ के बारे में समझा रहे हैं कि कुएँ के अंदर बहुत गर्मी होती है। उस गर्मी को कम करने के लिए जो ऊपर खड़े लोग होते हैं वो मिट्टी के अंदर बालू मिट्टी या जो भी है इस तरह की मिट्टी लेकर कुएँ में तेज़ी से नीचे डालते हैं, तो वो कुएँ में फैलती हुई नीचे जाती है और जो वहाँ गर्मी होती है उसको वो ख़त्म कर देती है। इस तरह से वो कहते हैं कि गहराई में जमा दम घोटू गर्म हवा ऊपर लौटती है। जब वो नीचे जाएगी तो जो गर्म हवा है वो ऊपर की ओर आएगी। दम घोटू का मतलब है जो सांस लेने में दिक्कत कर रही है। इतने ऊपर से फेंकी जा रही रेत के कण नीचे काम कर रहे चेलवान जी के सिर पर लग सकते हैं, इसलिए वे अपने सिर पर कांसे, पीतल या अन्य किसी धातु का एक बर्तन टोप की तरह पहने हुए हैं। आजकल बेटा आपने देखा कि बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स जो बनती हैं तो वहाँ पर लोग एक टोपा टाइप पहनते हैं। वो टोपा किसी धातु का बना होता है या आजकल तो जैसे प्लास्टिक विभिन्न तरह का आ रहा है, मजबूत उससे बना होता है, लेकिन उन दिनों प्लास्टिक का बोला बाला नहीं था। तो इसमें बताया जा रहा है कि वो पीतल, कांसा या किसी अन्य धातु का बना होता है, जिस टोपे को चेलवान जी पहनता है ताकि ऊपर से जो मिट्टी फेंकी जा रही है उसके यदि कोई कण होते हैं वो उसके सिर पर ना लग जाएं, अर्थात उसको बचाएं, उसके लिए ये बता रहे हैं। तो अब आप अगला प्रश्न में देखेंगे। नीचे थोड़ी खुदाई हो जाने के बाद चेलवान जी के पंजों के आसपास मलबा जमा हो गया है। मलबा जो खुदाई की मिट्टी, उसको मलबा कह रहा है बेटा। ऊपर रस्सी से एक छोटा सा ढोल या बाल्टी उतारी जाती है। अब उस मलबे को बाहर निकालने के लिए वो रस्सी बांध, रस्सी नीचे लटकाते पर उस रस्सी से ढोल या बाल्टी लगी होती है जिसमें चेलान जी उस मलबे को डालेगा, ऊपर के लोग उसको खींच लेते हैं और इस तरह से वो बाहर निकालते रहते हैं। मिट्टी उसमें भर दी जाती है। पूरी सावधानी के साथ ऊपर खींचते समय भी बाल्टी में से कुछ रेत, कंकड़, पत्थर नीचे गिर सकती हैं। टोप इनसे भी चेलवान जी का सिर बचाएगा। आप वो टोप के लिए कह रहे हैं कि कभी-कभी ऐसा होता है कि जब वो इस मिट्टी को ऊपर खींचते हैं तो उसमें से कुछ कंकड़ या मिट्टी नीचे गिरती है, तो जो चेलवान जी है वो अपने सिर पर टोप पहनकर रहता है जिससे उसको चोट ना लगे। चेलवान जी यानी चेजारो, बेटा जो कोई का चिन्ह का काम करता है उसके लिए कह रहा है ये चेजारो। चेजारो कौन होता है? जो कोई दक्ष यानी कि कोई में अच्छी तरह से काम करने वाला व्यक्ति, चुनाई करने वाला। कोई की खुदाई और एक एक विशेष तरह की चिनाई करने वाले दक्षतम लोग हैं। दक्षतम तो जानते हो आप, निपुण लोग हैं जो कोई की खुदाई करते हैं, फिर उसको चिनते भी हैं ये लोग। यह काम चेजा कहलाता है। जो कोई का काम जो चुनाई का होता है उसको बेटा चेजा कहते हैं।
चेजारो जिस कुई को बना रहे हैं, वह भी कोई साधारण ढांचा नहीं है। कोई यानी बहुत ही छोटा सा कुआँ कुआँ पुल्लिंग है और कोई स्त्रीलिंग है। यहाँ आपको लेखक समझा रहा है कि कोई का आकार छोटा होता है तो उसे हम स्त्रीलिंग में समझेंगे, कुएँ का आकार चौड़ा होता है उसको हम पुल्लिंग में कह सकते हैं। ये छोटी भी केवल व्यास में ही है, गहराई तो इस कुएँ की कहीं से कम नहीं। कि अब देखेंगे आप कि व्यास का मतलब है चौड़ाई, कि चौड़ाई सक्रिय होती है, ये कुआँ ज़्यादा चौड़ा होता है, लेकिन गहराई गहराई का मतलब जो नीचे की गहराई है वो कम नहीं है। राजस्थान में अलग अलग स्थानों पर एक विशेष कारण से कुइयों की गहराई कुछ कम ज़्यादा होती है। राजस्थान के बेटा जो अलग अलग स्थानों पर पानी का तल कितना होता है उसी आधार पर कुई की बनाई भी अलग अलग होती है। कोई एक अर्थ में कुएँ से बिल्कुल अलग होती है। अब यहाँ लेखक हमें समझा रहे हैं जो कुई होती है वो कुएँ से बिल्कुल अलग होती है। कुआँ भूजल के पानी के लिए बनता है, पर कोई भूजल से ठीक वैसे नहीं जुड़ती जैसे कुआँ जुड़ता है, यानी कि भू, भूमि से निकला हुआ जल उसके लिए कुआँ बनता है, लेकिन कोई इससे अलग है। उसको हम समझेंगे कि किस तरह से कोई वर्षा के जल को बड़े विचित्र ढंग से समेटती है। आप देख रहे हैं कि वर्षा में इधर उधर पानी भर जाता है तो वो पानी जमीन में से रिसक कर कुएँ के अंदर आता है और वो कुएँ में इकट्ठा होता रहता है। तो कोई इस तरह से बरसात के पानी के लिए बहुत ही आवश्यक और अच्छा साधन है कि किस तरह से बरसात का पानी कोई अपने अंदर समेट लेती है। राजस्थान कुआं भूजल के पानी के लिए बनता है, पर कोई भूजल से ठीक वैसे नहीं जुड़ती जैसे कुआं, ये भी मैंने स्पष्ट किया है। कोई वर्षों के जल को बड़े, यानी कि वर्षा जो है कोई उसके जल को बड़े विचित्र ढंग से समेटती है, तब भी जब वर्षा ही नहीं होती, यानी कोई में न तो सतह पर बहने वाला पानी है न भूजल है, यह तो नेति नेति जैसा कुछ पेचीदा मामला है। तो यहाँ पर हमें कवि वो लेखक कह रहे हैं कि कोई और कुएँ में इस तरह से है तो नेति नेति मतलब जिसका अंत न हो, अंतहीन जल, अर्थात उसका जो पानी है वो ख़त्म तो होता है, लेकिन उसका जितना पानी निकालते हैं कुछ समय बाद वो उतना ही पानी आ जाता है। इसलिए नेति नेति का मतलब यह है कि जो कभी भी ख़त्म नहीं हो, ऐसा पेचीदा मामला कोई में है। मरुभूमि में रेत का विस्तार और गहराई अथाह है। मरुभूमि रेगिस्तान को कहेंगे बेटा कि रेगिस्तान के अंदर अथाह मानी गहराई, कि वहाँ पर रेत का विस्तार है और गहराई बहुत ज़्यादा नीचे तक भी पानी नहीं मिलता। तो लेखक कह रहे यहाँ वर्षा अधिक मात्रा में भी हो तो उसे भूमि में समा जाने में देर नहीं होती। वह कहीं कहीं मरुभूमि में रेत की सतह के नीचे प्राय दस पंद्रह हाथ, पचास साठ हाथ नीचे खड़िया पत्थर की एक पट्टी चलती है। यह पट्टी जहाँ भी है काफ़ी लंबी चौड़ी है, पर रेत के नीचे दबी रहने के कारण ऊपर से दिखती नहीं। अब बेटा यहाँ देखिएगा कि ज़मीन के अंदर परतें होती हैं, उसमें से एक परत होती है जो खड़िया, उसको घिया पत्थर भी लोग कहते हैं, उसकी होती है। तो ये क्या होता है कि खड़िया जो पत्थर की एक पट्टी चलती है, यह पट्टी जहाँ भी है काफ़ी लंबी चौड़ी है, पर रेत के नीचे दबी रहने के कारण ऊपर से ये दिखाई नहीं देती। उसके यानी कि जो कोई खुद रही है उसके नीचे जो खड़िया पत्थर है उसके बारे में जो लेखक है वो चर्चा कर रहे हैं।